जब ऑर्गेनिज्म इनऑर्गेनिक मटेरियल से अपना फूड सिंथेसाइज नहीं कर पाते हैं और अपने फूड के लिए दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड होते हैं तो उसको हम हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कहते हैं। अब ऑर्गेनिज्म तीन अलग अलग टाइप से दूसरे ऑर्गेनिज्म से अपना न्यूट्रिशन डिराइव करते हैं। पहला टाइप सैप्रोफिटिक न्यूट्रिशन, जिसमें organism dead and decaying plants और एनिमल्स से अपना न्यूट्रिशन डिराइव करते हैं, जैसे कि फंजाई। दूसरा पैरासिटिक न्यूट्रिशन, जिसमें ऑर्गेनिज्म दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म से अपना न्यूट्रिशन डिराइव करते हैं, जैसे कि जो बालों में जुएं हो जाते हैं यानी लाइस, उनमें हमें देखने को मिलता है, या टिक्स में भी हमें देखने को मिलता है। तीसरा टाइप होता है होलोजोइक न्यूट्रिशन, जिसमें ऑर्गेनिज्म बाहर से कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मटेरियल्स का Ingestion करके उसे डाइजेस्ट और फिर एब्जॉर्ब करते हैं और जो भी वेस्ट अनडाइजेस्टेड पार्ट बचता है उसका इजेशन कर देते हैं। ये हमें देखने को मिलता है अमीबा में, हम ह्यूमंस में, डॉग, फिश, इन सब में। ओके, तो अब हमें इसी होलोजोइक न्यूट्रिशन को डिस्कस करना है। सबसे पहले अगर बात करें कि अमीबा में हमें कैसे होलोजोइक न्यूट्रिशन देखने को मिलता है, तो ये देखिए, यहाँ आपको ये ग्रीन कलर से फूड दिखाई दे रहा होगा। अमीबा इस फूड को इंजेस्ट करने के लिए अपने सेल के सरफेस पे कुछ टेम्पररी फिंगर जैसे एक्सटेंशंस बनाता है, जिसको बोलते हैं स्यूडोपोडिया। और ये स्यूडोपोडिया फूड को सराउंड करके फ्यूज हो जाते हैं, जिससे एक फूड वैक्यूल फॉर्म हो जाता है, जैसा आप यहाँ देख सकते हैं। अब शुरू होता है Digestion का प्रोसेस, जिसमें एंजाइम्स इस फूड वैक्यूल के अंदर एंटर कर जाती हैं और इसको डाइजेस्ट करती हैं। देखिए इस फिगर में कैसे ये फूड छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो गया। अब अमीबा इसमें जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं उन्हें एब्जॉर्ब कर लेगा और जो अनडाइजेस्टेड मटेरियल बचा, जो किसी काम का नहीं है, उसको सेल से बाहर निकाल देगा, जिसको हम बोलते हैं ईजेशन। यहाँ आपसे एक मार्क का क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि how does amoeba engulf its food particle, तो आपका आंसर होगा through temporary finger like extensions on its cell surface called as pseudopodia. ऐसे ही पैरामीशियम भी होलोजोइक न्यूट्रिशन शो करता है, लेकिन इसमें जो याद रखने वाली बात है वो ये कि इसमें Ingestion का प्रोसेस एक डेफिनेट स्पॉट पे होता है, जिसे बोलते हैं माउथ। और फूड इंजेस्ट करने के लिए अमीबा की तरह स्यूडोपोडिया पैरामीशियम में फॉर्म नहीं होते, बल्कि ये सिलिया के थ्रू फूड को माउथ तक लेके जाता है और वहां से फूड को इंजेस्ट करता है।
अब फाइनली हम पहुँचते हैं न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स यानी ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम की तरफ। तो जैसा अभी हमने पढ़ा, ह्यूमंस में होलोजोइक न्यूट्रिशन होता है, तो इसलिए सबसे पहले क्या होगा? सबसे पहले हम फूड को इंजेस्ट करते हैं, फिर उसका Digestion होता है, डाइजेस्टेड फूड एब्जॉर्ब होता है और जो वेस्ट अनएब्जॉर्ब्ड मटेरियल बचता है उसको इजेस्ट कर दिया जाता है, यानी बाहर निकाल दिया जाता है। Digestion का मेन पर्पस ये है कि हम जो फूड लेते हैं, इंजेस्ट करते हैं, उसमें कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स होते हैं जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स और फैट्स। उन्हें हमें सिंपल मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट करना होता है जिसका Absorption हो सके। तो ये जो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स हैं उन्हें सिंपल मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट करना ताकि उसका Absorption हो सके, काम करती हैं हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट कुछ एंजाइम्स जिन्हें हम बायोलॉजिकल कैटलिस्ट भी कहते हैं। तो बस यही हमें पढ़ना है कि कैसे हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के अलग-अलग ऑर्गन्स मिलके फूड को डाइजेस्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो हम माउथ से अपना फूड इंजेस्ट करते हैं, तो पहला प्रोसेस हो गया Ingestion का। अब हमारे माउथ में क्या होता है? टीथ होते हैं। टीथ का काम होता है फूड को छोटे-छोटे पीसेस में क्रश करना। अगर आपसे पूछा जाए कि Digestion का प्रोसेस कहाँ से शुरू होता है, तो ये माउथ से ही स्टार्ट हो जाता है जब सैलिवरी ग्लैंड सिक्रीट करती हैं सलाइवा और सलाइवा में present enzyme salivary amylase starch को कन्वर्ट कर देती है इनटू शुगर। स्टार्च क्या होता है? ये एक तरीके का कार्बोहाइड्रेट होता है। तो अगर मैं आपसे पूछूं माउथ में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट, इनमें से किसका Digestion स्टार्ट होता है, तो आंसर होगा कार्बोहाइड्रेट का। उसके अलावा माउथ में प्रेजेंट होती है टंग, जिसका काम होता है फूड को सलाइवा के साथ अच्छे से मिक्स करना। नाउ हम फूड को स्वॉलो कर लेते हैं और फिर ये एंटर होता है फूड पाइप या एसोफेगस में। यहाँ पर जो याद रखने वाली चीज है वो ये कि इसोफेगस की मसल्स शो करती हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स, जो कि rhythmic contraction and relaxation of muscles होता है, और इससे फायदा ये होता है कि फूड को नीचे पुश करने में मदद मिलती है, which finally leads food into stomach. Stomach में Digestion के फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए गैस्ट्रिक ग्लैंड्स होती हैं जो तीन चीजें रिलीज करती हैं। पहली HCl यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड, दूसरा पेप्सिन और तीसरा म्यूकस। हाइड्रोक्लोरिक एसिड का काम होता है स्टमक में एसिडिक मीडियम क्रिएट करना ताकि पेप्सिन अपना काम शुरू कर पाए, क्योंकि जब तक एसिडिक मीडियम नहीं बनेगा तब तक पेप्सिन कुछ नहीं कर सकती। और पेप्सिन करती क्या है? पेप्सिन एक प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम होती है, तो प्रोटीन का Digestion शुरू हो जाता है स्टमक में।
अब तीसरी चीज जो गैस्ट्रिक ग्लैंड सिक्रीट करती हैं वो है म्यूकस, जो स्टमक की इनर लाइनिंग को हार्श एसिड से जलने से बचाता है। तो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि what is the role of acid in our stomach. तो क्या रोल है? Acid helps in creation of an acidic medium in the stomach which facilitates the action of enzyme pepsin. अब स्टमक से फूड को जाना है स्मॉल इंटेस्टाइन में, और फूड का कितना अमाउंट स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा इसको रेगुलेट यानी कंट्रोल करने के लिए स्टमक में प्रेजेंट होती हैं स्फिंक्टर मसल्स, जो कि फूड को छोटे स्मॉल अमाउंट्स में इंटेस्टाइन में भेजती हैं। फाइनली फूड पहुँच जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, जहां पे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट तीनों का डाइजेशन कंप्लीट होता है। कैसे, आइए देखते हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन को लिवर और पैंक्रियास दोनों से सिक्रीशंस मिलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं लिवर की। Now liver के सिक्रीशंस की वजह से स्मॉल इंटेस्टाइन में फैट का डाइजेशन शुरू होता है थ्रू बाइल। बाइल का काम होता है फैट को इमल्सिफाइड फैट में कन्वर्ट करना। अब इसका क्या मतलब हुआ? फैट जब हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचता है तो वो काफी बड़े ग्लोब्यूल्स के फॉर्म में होता है। बाइल इन बड़े ग्लोब्यूल्स को स्मॉल ग्लोब्यूल्स में ब्रेक कर देता है, जिससे एंजाइम अच्छे से फैट को डाइजेस्ट कर पाए। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं इमल्सिफिकेशन, और जो छोटे ग्लोब्यूल्स मिलते हैं उनको बोलते हैं इमल्सिफाइड फैट। अब अभी जो फूड स्टमक से आ रहा था वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड की वजह से एसिडिक था, लेकिन पैंक्रियाटिक एंजाइम्स को वर्क करने के लिए एल्कलाइन मीडियम चाहिए होता है। तो बाइल एसिडिक फूड को एल्कलाइन बनाता है ताकि पैंक्रियाटिक एंजाइम्स उस पर एक्ट कर सकें। अब स्मॉल इंटेस्टाइन में जो पैंक्रियास से सिक्रीशंस आ रहे हैं, जिनके लिए बाइल एल्कलाइन मीडियम तैयार कर रहा है, उसके बारे में बात करते हैं कि ये कैसे डाइजेशन कर रहे हैं। पैंक्रियास सिक्रीट करता है पैंक्रियाटिक जूस, जिसमें दो एंजाइम्स होती हैं, ट्रिप्सिन और लाइपेज। लाइपेज अभी-अभी बाइल के द्वारा इमल्सिफाई किए गए फैट को फर्दर ब्रेक डाउन करता है। दूसरी एंजाइम पैंक्रियाटिक जूस में होती है वो है ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन भी पेप्सिन की तरह एक प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम है। फर्क यह है कि पेप्सिन एसिडिक मीडियम में काम कर पाती है और ट्रिप्सिन एल्कलाइन मीडियम में। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि क्या डिफरेंस है पेप्सिन और ट्रिप्सिन में। अब ध्यान से सुनिएगा, लिवर और पैंक्रियास के सिक्रीशंस तो स्मॉल इंटेस्टाइन को मिलते ही हैं, लेकिन स्मॉल इंटेस्टाइन में भी इंटेस्टिनल ग्लैंड्स होती हैं जो सिक्रीट करती हैं इंटेस्टिनल जूस, जिनमें कुछ एंजाइम्स प्रेजेंट होती हैं जो फाइनली प्रोटीन्स को अमीनो एसिड में, कार्बोहाइड्रेट्स को ग्लूकोज में और फैट्स को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट कर देती हैं। अब ये ग्लूकोज, अमीनो एसिड और फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल को हमारी बॉडी एब्जॉर्ब कर सकती है, तो यहाँ खत्म हो जाता है Digestion का प्रोसेस और शुरू हो जाता है Absorption का प्रोसेस। लेकिन उससे पहले प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं उन्हें डिस्कस कर लेते हैं। पूछा गया था which pancreatic enzyme is effective in digesting protein. तो कौन सी पैंक्रियाटिक एंजाइम थी? ट्रिप्सिन, जो एल्कलाइन मीडियम में वर्क कर रही थी। एक और क्वेश्चन अगर मैं आपसे पूछूँ, how are fats digested in our bodies, where does this process take place? तो फैट का Digestion होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। कैसे होता है? सबसे पहले लिवर से बाइल स्मॉल इंटेस्टाइन में आके फैट को इमल्सिफाइड फैट में कन्वर्ट करता है और एल्कलाइन मीडियम क्रिएट करता है ताकि पैंक्रियाटिक एंजाइम्स फैट पे एक्ट कर सकें। अब पैंक्रियाटिक लाइपेज स्मॉल इंटेस्टाइन में आकर फैट को फर्दर ब्रेक डाउन करता है और फिर फाइनली इंटेस्टाइनल जूस इस फैट को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट करके कंप्लीटली डाइजेस्ट कर देता है। समझ आ गया? तो चलिए अब हम आ जाते हैं Absorption पे। बहुत से क्वेश्चंस इससे बन सकते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। Absorption का प्रोसेस स्मॉल इंटेस्टाइन में ही शुरू हो जाता है, जहाँ इंटेस्टाइन की वॉल पे छोटे-छोटे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस निकले हुए होते हैं, जैसा आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, और इनमें काफी सारी ब्लड वेसल्स होती हैं जो डाइजेस्टेड फूड से न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करके बॉडी के एक-एक सेल तक पहुंचाती हैं। तो न्यूट्रिएंट्स का Absorption होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। उसके बाद जो अनडाइजेस्टेड मटेरियल है वो पहुँचता है लार्ज इंटेस्टाइन में और वहाँ भी विलाई प्रेजेंट होता है और ये लार्ज इंटेस्टाइन में वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं। अब क्वेश्चन पूछा जा सकता है, how is the small intestine design to absorb digested food? Answer क्या होगा? The inner lining of small intestine has large number of tiny finger-like projections called villi, which increase the surface area for absorption and are richly supplied with blood vessels, which take absorbed food to each and every cell of the body. ऐसे ही लार्ज इंटेस्टाइन के बारे में पूछा जाए तो यहाँ जो अनएब्जॉर्ब्ड फूड पहुँचता है उसमें से विलाई वाटर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। अब न्यूट्रिएंट्स और वाटर तो सब एब्जॉर्ब हो गया। फाइनली एनस के थ्रू बचा कुचा मटेरियल रिमूव हो जाता है, यानी Egestion का प्रोसेस हो जाता है, विच इज रेगुलेटेड या controlled by anal sphincter muscles. ये ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम का डायग्राम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा।